इस कहानी में शुरू में एक महल दिखाया जाता है जो कि क्वीन का है और उनके लिए किसी ने एक गिफ्ट भेजा जिसके अंदर एक बहुत सुंदर पपी होता है जो क्वीन को बहुत ही पसंद आया, इसलिए वो उसका नाम रेक्स रखती हैं। उसकी हरकतें क्वीन को काफी पसंद थी और इन्हीं चीजों की वजह से धीरे धीरे क्वीन को वो काफी ज्यादा करीब आ गया। वो अब क्वीन के साथ साथ रहता था और आलीशान जिंदगी के मजे लेता था। ऐसी जिंदगी जीता था जो शायद किसी पपी ने ना जी हो। क्वीन को वो इतना प्यारा हो गया था जैसे उनका बेटा। अब हर जगह उसकी क्वीन के साथ तस्वीरें होती थी। क्वीन ने हर चीज पर उसकी तस्वीरें प्रिंट करवाई हुई थी। वो अब बड़ा भी हो गया था। क्वीन ने उसे टॉप डॉग बना दिया था, मतलब कि अब वो सबके सामने शाही डॉग बन गया था। आज क्वीन के कुछ खास मेहमान आते हैं और उनकी डॉग को एक पार्टनर चाहिए था, इसलिए क्वीन अपने इन खास मेहमानों को तोहफे के तौर पर रेक्स को देना चाहती थी। पर रेक्स को उनकी डॉग बिल्कुल पसंद नहीं आई, वो उसके साथ नहीं चाहता था। पर अब उसे उन मेहमानों के साथ भेजने के लिए तैयार किया जा रहा था। वो उनके साथ ना जाने के बहाने से कभी तो अपने आप को छुपाता है और कभी उनसे बचने के लिए हर चीज बर्बाद कर देता है। और इन्हीं चक्करों में उसने क्वीन के मेहमान को काट भी लिया था। उसकी इस हरकत से क्वीन के मेहमान नाराज होकर चले जाते हैं। क्वीन भी रेक्स को गुस्सा होकर अपने रूम से निकाल देती है, जिससे वो भी उदास हो गया था। उसने कौन सा ये सब जानबूझकर किया था, ये सब तो उससे गलती से हो गया था। वो अपना ये सारा दुख अपने साथी डॉग को बता रहा था। वो कहता है कि मैंने सब गड़बड़ कर दी, मैं बहुत बुरा हूँ और अब यहाँ रहने के लायक भी नहीं रहा। वो डॉग रेक्स से कहता है, चलो परेशान नहीं हो, मैं तुम्हारा मूड ठीक करने के लिए तुम्हें कहीं ले जाता हूँ। वो लोग किसी तरह महल के गार्ड से छुपते हुए बाहर निकलते हैं। वो डॉग उससे उसका कॉलर निकालने को कहता है ताकि कोई उसे पहचान न पाए कि वो क्वीन का खास डॉग है। रेक्स उसकी बात मान लेता है और अपना कॉलर एक झाड़ी के नीचे छुपाकर उसके पीछे आ जाता है। एक पुल तक पहुंचने पर इससे पहले कि वो कोई बात करते, वो डॉग रेक्स को पानी में धक्का दे देता है और उसकी इस बात से पता है कि वो रेक्स का दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन था जो उससे जलता था। वो रेक्स की जगह खुद क्वीन का खास डॉग बनना जाता था। अब वो डॉग तो वहां से चला जाता है। इससे पहले कि रेक्स मर जाता, उसे एक अच्छा आदमी आकर बचाता है और उसे डॉग शेल्टर में ले आता है, जहां लावारिस डॉग्स को खाना और रहने की जगह दी जाती थी। उसे भी बाकी डॉग्स के साथ बनकर दिया, लेकिन दूसरी तरफ क्वीन भी उसके गायब होने से काफी परेशान थी। तभी वो दूसरा डॉग रेक्स का कॉलर सबके सामने लाकर उसके आसपास रेड केचप गिरा देता है। इस सबसे क्वीन और वहां के लोगों को लगता है कि उनका प्यारा डॉग मर गया। क्वीन को लगता है कि उन्होंने अपने प्यारे डॉग को खो दिया, जबकि वो तो डॉग शेल्टर में था। जब सारे डॉग घूमने के लिए जाते हैं तो उसे यहाँ पर पोंडा नाम की एक डॉग बहुत पसंद आई। वो उससे बात करना चाहता था, लेकिन यहाँ डॉग्स के बीच में फाइट चल रही थी। वो लड़ नहीं रहे थे, बस टाइम पास करने के लिए खेल रहे थे और कुछ ही देर बाद वो अपने शेल्टर में वापस आ जाते हैं। अगले सुबह रेक्स अपने मुंह में एक फूल लेकर वांडा के पास जाता है उससे बात करने के लिए। वो उससे बताता है कि मैं क्वीन का टॉप डॉग हूँ। वांडा उसकी बात पर यकीन नहीं करती। उन दोनों के बीच बातें ही चल रही थीं कि वहां पर एक मोटा सा डॉग आ गया। असल में वो भी वांडा को पसंद करता था। अब रेक्स को वांडा से बात करता देख वो रेक्स को मारने वाला था, लेकिन वांडा यहाँ पर उसे बचा लेती है और तभी अचानक उस शेल्टर में काम करने वाला एक आदमी कॉफी पीते हुए यहाँ पर आ जाता है, लेकिन यहाँ पर वो किसी वजह से बर्फ से फिसल जाता है। उसके हाथ से उसका कप भी नीचे गिरकर टूट गया। यह कप वो था जिस पर रेक्स की यानी टॉप डॉग की तस्वीर बनी हुई थी। वांडा को यह देखकर रेक्स की बातें माननी पड़ी थी। उसने रेक्स से अब दोस्ती भी कर ली थी, यह देखकर कि वो एक टॉप डॉग है। इससे गुस्सा हो मोटा डॉग रेक्स को बहुत मारता है कि उसने वांडा से दोस्ती कैसे कर ली। पर वहां शेल्टर का मालिक आ जाता है और वही दूसरी क्वीन रेक्स के जाने उसकी कब्र बना देती है और बहुत दुखी थी। और रेक्स का दुश्मन दोस्त झूठ मूठ का ऐसे रो रहा था जैसे उसे ही सबसे ज्यादा दुख हुआ हो। लेकिन अब उसका रेक्स के लिए प्यार देखकर क्वीन ने उसे टॉप डॉग बनाने का सोच लिया था। यहाँ वो मोटा डॉग जिसने रेक्स से दुश्मनी कर ली और वो अब उसे फाइट के लिए कह रहा था और इस फाइट के पीछे वजह थी कि उसको लग रहा था कि रेक्स उससे मुकाबला कर रहा है। जिस तरह रेक्स ने वांडा से दोस्ती कर ली, हालांकि वो वांडा से दोस्ती करना चाहता था, वो यहाँ उसे अब फाइट के लिए कह रहा था। रेक्स अच्छा था, इसलिए अब बाकी सब मिलकर उसे फाइट के लिए तैयार करते हैं, उसको ट्रेनिंग करवाते हैं और आखिर फाइट भी शुरू हो जाती है। पर वो मासूम जिसे तो लड़ना ही नहीं आता, वो क्या कर पाता। फाइट शुरू होने पर वो डरपोक लोगों की तरह वहां से भागने लगता है, पर आखिर वो उस मोटे डॉग के हाथ आ ही गया था। डॉग उसे अब मारने वाला था कि वांडा भी कुछ समझ नहीं पा रही थी। वो बहुत परेशान थी कि वो आखिर कैसे अपने दोस्त को बचाए। वो वहां की लाइट बंद कर देती है, जिससे उस जगह के मालिक को कुछ गड़बड़ी का पता चलता है और वो आखिर वहां सब देखकर ठीक कर देता है। इस तरह रेक्स बच जाता है, पर वांडा का मिलना शायद उसकी किस्मत में ही नहीं था, क्योंकि आज रेक्स को कोई लेने आ गया था और वो जो वांडा के पास से जाना नहीं चाहता था। रेक्स बड़ी चालाकी से उनकी गाड़ी से निकलकर छुप जाता है और मौका मिलने पर वो जब वांडा के पास उस शेल्टर के अंदर पहुंचता है तो हैरान था, क्योंकि वो मोटा डॉग वांडा को ही मरने वाला था। इसलिए रेक्स अपने साथियों के साथ मिलकर अपनी दोस्त को बचाता है और एक बड़ा डॉग जिसके अंदर यहाँ सारे डॉग से ज्यादा ताकत थी, वो रेक्स के मोटे दुश्मन से लड़ता है और उसे मारकर दूर गिरा देता है। उसके दांत टूट चुके थे। उस बड़े डॉग ने उसे बहुत मजा चकाया था, जिसके बाद रेक्स वांडा के साथ साथ सभी डॉग्स को अपने साथ महल जाने का कह रहा था, लेकिन कोई भी अपना घर छोड़ने को राजी नहीं था। उन्हें यहाँ अच्छा खाना मिलता था, रहने को जगह मिल रही थी, वो यहाँ से क्यों जाते। इसलिए अब रेक्स सिर्फ वांडा को महल लेकर जाता है, लेकिन महल पहुंचने पर पता चलता है कि कोई उसे पहचान ही नहीं पाया कि वो टॉप डॉग है और इसलिए महल के गार्ड उसे अंदर जाने नहीं दे रहे थे। वो उदास जब वापस जाने लगता है तो उसके सारे दोस्त उसकी मदद करने के लिए यहाँ आते हैं। जिन जिनको उसने अपनी कहानी बताई थी वो सब मिलकर गार्ड के ये ध्यान हटा देते हैं और इस तरह रेक्स महल में आ जाता है। लेकिन यहाँ तो उसका दुश्मन था जो उसे क्वीन से कहाँ मिलने देता। वो चालाकी से रेक्स और वांडा को सामान के नीचे दबाकर वहां आग लगा देता है। उनका बचना मुश्किल था, जबकि दूसरी तरह वो दुश्मन डॉग को क्वीन टॉप डॉग बनाने वाली थी, जबकि रेक्स वांडा को बचाने के लिए बलून्स का इस्तेमाल करता है, पर वो नहीं जा पाता। इसलिए वांडा बचकर सारी बात अपने दोस्तों को जाकर बताती है और रेक्स की मदद करने का कहती है। सारे डॉग जब मदद के लिए आ गए थे तो आग को देखकर हैरान होते हैं। ऐसा लग रहा था कि वहां कुछ न बचा हो। वो पहले आग बुझाने की कोशिश करते हैं और ये काम कर करके जब वो रेक्स को ढूंढने लगते हैं पर वो उन्हें कहीं नहीं मिलता, जिससे वो उदास हो जाते हैं कि तभी वो उसे चिमनी में देखते हैं जहां पर वो अपनी जान बचाने के लिए छुपा था। उसे देखकर सबने सुकून का सांस लिया।
सारे खुश थे। वो उसे बचा लेते हैं। वांडा क्वीन के पास जाकर उनके हाथ से रेक्स का वो कॉलर ले लेती है, जो वो किसी और डॉग को पहनाकर उसे टॉप डॉग बनाने वाली थी। वो कॉलर लेकर वहाँ से भाग जाती हैं और रेक्स के पास आ जाती है। क्वीन भी जब उसके पीछे पीछे जाती हैं तो उन्हें अपना प्यारा रेक्स मिल गया था, जिसे देखकर उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। वो उसे दोबारा टॉप डॉग बना लेती है और अब रेक्स की दोस्त भी उसके साथ साथ इस महल में रहने लगी थी और उसके साथ हँसी खुशी आलीशान ज़िंदगी गुजरती है। क्वीन के मेहमान अब दोबारा जब महल में आती हैं तो इस बार उनकी डॉग ने रेक्स के दुश्मन डॉग को पसंद कर लिया था। ऐसे वो महल से चला गया था, जिसे देख सब हंसने लगते हैं और यही कहानी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। आपको ये मूवी कैसी लगी? comment में ज़रूर बताना। Thanks for watching.